तो भाई साहब रिसेंटली Indian government ने एक नया रूल निकाला कि October first two thousand twenty five से जितने भी trucks लॉरीज जो हाईवेज पे चलते, मैक्सिमम मतलब हाईवेज पे चलने वाले जो लॉरीज रहते, trucks रहते, इसमें पक्का फॉर श्योर driver के लिए एसी कैबिन रहना ही रहना। मतलब जो driver चलाता, जहां पे बैठता, वहां पे फॉर श्योर एसी रहना। तो ये लोग ना ओनर्स को नहीं बोल रहे, ये लोग डायरेक्ट मैन्युफैक्चरर्स को बोल रहे कि October first two thousand twenty five से जितने भी ये जितने मैन्युफैक्चरिंग हो रही उसमें पक्का फॉर श्योर ये होना। ये और जरा प्रीपोन भी हो सकता है, दो हज़ार चौबीस में भी इंप्लीमेंट कर सकते हैं। मगर ये चीज से किसको फायदा है, किसको लॉस है, ये चीज जो भी हो रही है वो अच्छी है नहीं है, सब कुछ बात करेंगे। पूरा वीडियो एंड तक देखो, बहुत मजा आती है, बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, तो पक्का फॉर श्योर एंड तक देखो। तो सबसे पहली बात तो यही है कि इंडिया हर चीज में आगे है, मगर शायद ये पर्टिकुलर नीश में ना इंडिया बहुत पीछे है, क्योंकि हर एक कंट्री में मैक्सिमम हर एक कंट्री में ना ये पर्टिकुलर सेक्शन जो लॉरी drivers के लिए, truck drivers के लिए पक्का फॉर श्योर रहता कि उनको एसी का कैबिन रहता, पूरा पूरा एसीफाइड रहता। मगर यहाँ पे इंडिया में ना ये एक ना एक बिछड़ी हुई पीछे वाली जनरेशन दिखती, क्योंकि यहाँ पे जितने भी आप रोड पे देखते हैं लॉरी drivers जो बड़े बड़े हाईवे पे चलाते, वो लोग को फर्स्ट श्योर ना पूरा का पूरा ओपन रहता, खिड़की खुला रही थी, मगर कुछ भी एसी वैसी कुछ रहता नहीं। तो ये चीज की वजह से अगर ये इंप्लीमेंट हुआ तो सबसे पहले चीज जो अच्छी हो सकती है वो ये है कि इनका जो एक्सपीरियंस है, जो काम करने का नेचर है, वो सब कुछ बदल जाता है और ना ये चीज की वजह से फ्लेक्सिबिलिटी, प्रोडक्टिविटी बहुत ज्यादा हो जाती है। और इसके अलावा जो सबसे बड़ा एडवांटेज है वो ये है कि ये सब drivers ना डिहाइड्रेशन से बचते हैं, क्योंकि मैक्सिमम एक्सीडेंट्स जो होते हैं ना ये आजकल जो भी हाईवेज पे होते हैं वो इसलिए होते हैं क्योंकि जो drivers रहते हैं वो डिहाइड्रेट हो जाते हैं, जो धूप रहती, जो मतलब उनको सनस्ट्रोक लगता है, उसकी वजह से बहुत से drivers ना फटीग हो जाते हैं, उनको ना चक्कर आ जाती, कुछ भी होता उसकी वजह से एक्सीडेंट्स होते हैं। तो ये अगर ये हुआ तो डिहाइड्रेशन से बचते, जिसकी वजह से एक्सीडेंट्स भी पक्का फॉर श्योर ये पर्टिकुलर रीजन की वजह से तो एक्सीडेंट्स बहुत कम होते हैं। और इसके अलावा एक और एडवांटेज ये है कि ये जो वर्किंग आवर्स है ये लोग के, क्योंकि ये लोग बोलते हैं कि जो सुबह का टाइम है वहां पे ये लोग काम नहीं करते, क्योंकि बोलते हैं कि जो धूप है उसकी वजह से काम करना नहीं होता, प्रोडक्टिविटी अच्छी खासी नहीं होती। मगर ये कंफर्ट में जो वर्किंग आवर्स है वो भी बढ़ सकते हैं। इसके अलावा जो कंफर्ट है वो भी बहुत अच्छा हो जाता है और बहुत डिग्निफाइड जॉब बन जाती है, क्योंकि ये जो ड्राइविंग जॉब है लॉरी वालों का, truck वालों का, ये बहुत मतलब ऐसा बोलते हैं कि छोटा जॉब है, बहुत मतलब इज्जत निकाल के फेंकते हैं इसकी। मगर अगर ऐसे तरीके का जॉब रहा तो ना बहुत डिग्निफाइड रहता और मतलब ना कहीं ना कहीं जो कुछ पढ़ा लिखा नहीं है वो भी थोड़ा गर्व से बोल सकता है कि मैं ये पर्टिकुलर जॉब करता हूँ जहाँ पे मेरे को कंफर्ट भी है और प्रोडक्टिविटी भी अच्छी है, फ्लेक्सिबिलिटी अच्छी है और जो मेन नेचर है जॉब का वो भी ओवरऑल बहुत अच्छा है। इसके अलावा और एक एडवांटेज ये है कि जो इंडियन ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री है वो ना थोड़ी पीछे है पूरे जितने भी कंट्रीज है उससे कम्पीट करे तो, तो अगर ये इंप्लीमेंट करे तो ये पर्टिकुलर इंप्लीमेंटेशन से ना थोड़ा ना कम्पीट कर सकती है और दिखा सकती है कि ग्लोबली इंडिया का जो ट्रांसपोर्ट है वो भी बहुत अच्छा है, जितने भी drivers है वो लोग के लिए इंडियन गवर्नमेंट सोचती और इसकी वजह से ना थोड़ा ग्लोबल कॉम्पिटिशन में थोड़ा कम्पीट कर ले सकती और थोड़ा आगे भी रह सकती। अब यहाँ पे सब कुछ अच्छा तो रह नहीं सकता था, थोड़े डिसएडवांटेजेस भी है जिसकी वजह से थोड़ा घाटा भी पड़ता। और पहला घाटा पड़ता जो ओनर्स है उनको, क्योंकि जो मैन्युफैक्चरिंग काम है उससे ना जो प्राइस है trucks का प्राइस जो रहने दो या फिर लॉरी का प्राइस रहने दो, वो प्राइस बढ़ जाता है क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग बढ़ गई ना, क्योंकि यहाँ पे अपन एक एक्सटेंडेड चीज लगा रहे, एक एसी अच्छा खासा बिठा रहे, पूरा कैबिन को एसीफाइड कर रहे, तो ये चीज की वजह से मैन्युफैक्चरिंग रेट बढ़ जाता, जिसकी वजह से जो प्राइस है उसका वो भी हाइक हो जाता और ये नुकसान होता जो ओनर्स है उनको, क्योंकि ये मतलब ना बल्क में ओनर्स रहते, वो बल्क में लॉरी जो trucks है वो सब खरीदते और मतलब रेंट पे देते, तो ये चीज की वजह से जो मैन्युफैक्चरिंग प्राइस है वो बढ़ता और उसकी वजह से जो इंडस्ट्री के ओनर्स है उनको भी घाटा होता। अब इसके अलावा और एक नुकसान है और वो नुकसान है फ्यूल। तो होता यूं कि एसी अगर यहाँ पे चला चला के चला चला के इस्तेमाल करे और ये जो वर्किंग आवर्स रहते हैं बहुत लंबे रहते हैं और इसको मैक्सिमम यूज करे तो फ्यूल भी बहुत चलता है, क्योंकि सबको मालूम है इंडिया में तो सब लोग खिड़की खुला रखते हैं, इसीलिए ताकि जो एसी का फ्यूल है वो ना चले। अगर यहाँ पे ये इम्प्लीमेंट हुआ तो ये फिर से नुकसान होता फ्यूल के ऊपर, फ्यूल ज्यादा कंज्यूम करना पड़ता और ये फिर से नुकसान गिरता इंडस्ट्री के ओनर्स के ऊपर ही। अब इसके अलावा एक और नुकसान है और वो नुकसान है पर्टिकुलरली drivers के लिए, क्योंकि ये लोग ना नेचर से अडेप्ट होना पड़ता, टेम्परेचर से अडेप्ट होना पड़ता। तो अगर ये लोग अगर एसी में ही रहे और एसी में ही बैठे तो जब भी मतलब ये वर्किंग आवर्स लंबे रहते और ये अलग अलग एरियाज में जाते हैं जहाँ पे टेम्परेचर कभी ठंडा रह सकता, कभी गर्म रह सकता, कभी मॉडरेट रह सकता, तो अगर वो लोग ये टेम्परेचर को और बाहर के नेचर के टेम्परेचर को अडेप्ट नहीं कर सके तो ये लोग की तबीयत खराब होती और ये लोग ना बहुत फ्यूचर में बहुत ज्यादा नुकसान होता। तो ये एक पर्टिकुलर मेजर पॉइंट है कि ये एसी की वजह से, क्योंकि नॉर्मली वो लोग खिड़की खुली रख के चलते, नॉर्मली जो टेम्परेचर है उसको ही कंज्यूम करते और जिसकी वजह से अडेप्ट कर लेते, मगर ये अगर नया इंप्लीमेंटेशन हुआ तो लॉरी drivers के लिए बहुत नुकसान है। अब इसके अलावा और एक नुकसान है जो बहुत मतलब ना मिनिमल है, मगर ये भी बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है कि पावर इंजन जो रहता ना, मतलब जो भी गाड़ी है उसमें पावर इंजन जो रहता वो डाउन हो जाता, वो खराब हो जाता ज्यादा एसी इस्तेमाल करने से पहले। तो ये लोग ना हाईवेज पे बहुत लंबा लंबा सफर करते, तो अगर बीच में कहीं पे भी अगर इंजन हाथ दे दी तो फिर से कुछ कर नहीं सकते, वहां पर ही रह जाना पड़ता, वहां पर ही ठहरना पड़ता, जिसकी वजह से प्रोडक्टिविटी कम होती। तो यहाँ पे देखो बहुत एडवांटेजेस भी है, बहुत डिसएडवांटेजेस भी है, मगर ना दोनों को बैलेंस करके ही चलना पड़ता। यहाँ पे जो भी चीज हो रही है उससे तो ना सब लोग खुश है कि ग्लोबली कॉम्पिटिशन है कि ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री इतना स्टैंडर्ड्स मेंटेन करती है, तो इंडियन गवर्नमेंट भी वो इम्प्लीमेंट करने की कोशिश कर रही है, जिसकी वजह से बहुत अच्छा दिख रहा है। फिर भी आपका मानना क्या है कि ये चीज अच्छी है, गंदी है, ये सब इम्प्लीमेंटेशन चाहिए या फिर नहीं चाहिए, सब कुछ कमेंट करके बोलो। किसी को शेयर करना तो कर दो, नए पक्का फॉर श्योर सब्सक्राइब मारो। मेरे को पर्सनली ये चीज बहुत अच्छी लगी, आपको कैसी लगी पक्का फॉर श्योर कमेंट करके लिखो, पक्का नए सब्सक्राइब मारो, किसी को शेयर करना तो कर दो। ओके, तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.